सरकार ने जिस नई पेंशन स्कीम यानी UPS का ऐलान किया है, वो UPS आखिर मौजूदा NPS से कैसे अलग है, 2004 से पहले वाले ओल्ड पेंशन स्कीम से कैसे अलग है, इसकी तुलना आपको करके दिखाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वह है आपको पेंशन की गारंटी की। तो UPS यानी यूनिफाइड पेंशन स्कीम जिसका सरकार ने अभी ऐलान किया है, उसके तहत कम से कम 50% पेंशन की गारंटी दी गई है। लेकिन ये 50% क्या होगा, आप रिटायर होने से पहले पिछले 12 महीने में जितना आपको सैलरी मिली है उस सैलरी के बेसिक सैलरी का औसत निकाला जाएगा और उसका 50% लिया जाएगा। लेकिन शर्त यह है कि 25 साल की नौकरी कम से कम होनी चाहिए। NPS में ऐसी कोई गारंटी थी ही नहीं। अब OPS, OPS में क्या था, मामला अलग था। OPS में आपको पेंशन जो मिलता था वो बेसिक और डीए का दोनों मिला करके, यानी जिस दिन आप रिटायर कर रहे हैं उसके पिछले महीने में आपने जितनी भी सैलरी पाई हो बेसिक और डीए मिला करके, तो उसका 50% आपको पेंशन मिलता। लेकिन ये 50% मिनिमम नहीं होता, ना तो मैक्सिमम होता, 50% फिक्स होता। ध्यान दीजिए, UPS में मिनिमम 50% की बात की गई है। दूसरा, UPS में जहां कम से कम 25 साल की नौकरी की बात की गई है, OPS में वहां कम से कम 20 साल की नौकरी की बात की गई है। चलिए अब दूसरा अंतर देखते हैं आपको, वो है कंट्रीब्यूशन को लेकर के। ये काफी विवादास्पद मुद्दा रहा है। तो UPS यानी यूनिफाइड पेंशन स्कीम के तहत सरकार ने अपना कंट्रीब्यूशन बढ़ा करके, जो पहले 14% था NPS में, बढ़ा करके 18.5% कर दिया है। कर्मचारी के कंट्रीब्यूशन NPS में भी 10% था, अभी भी नई स्कीम में 10% रहेगा, उसमें कोई बदलाव नहीं किया गया। और एक बात, हाँ, हर 3 साल बाद सरकार इसकी समीक्षा करेगी, क्या कंट्रीब्यूशन सरकार को बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना है। घटाने की बात तो नहीं होगी, ना तो कर्मचारी कंट्रीब्यूशन का बढ़ाने पर विचार किया जाएगा। OPS में कोई कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉय देता ही नहीं था, सिर्फ सरकार को कंट्रीब्यूशन देना पड़ता था। अब आइए मिनिमम पेंशन, UPS के तहत कम से कम 10,000 मिनिमम पेंशन की गारंटी थी, OPS के तहत 9,000 की गारंटी थी। UPS के तहत कम से कम 10 साल की नौकरी की जरूरत है, इसमें भी 10 साल नौकरी की जरूरत है OPS के तहत मिनिमम पेंशन के लिए। NPS में ऐसा कोई प्रावधान था ही नहीं। अब आइए, वह है family pension. पेंशन धारक की अगर मृत्यु हो जाती है तो उस पर आश्रित कोई होते हैं तो उनको family pension मिलता है। तो उसमें ओल्ड पेंशन स्कीम की तरह ही प्रावधान UPS में कर दिया गया है, यानी आखिरी पेंशन का 60% मिलेगा। NPS में ऐसा कोई प्रावधान था ही नहीं, यानी UPS में एक नया प्रावधान जोड़ा गया है जो कि UPS ओल्ड पेंशन स्कीम के बराबर का है। आगे आइए, वो है आपको एक मुश्त रकम। जी हाँ, जब कोई रिटायर करता है सरकारी कर्मचारी तो उसको एक मुश्त रकम मिलती है, और रकम कितनी मिलेगी वो NPS के तहत तो कुछ प्रावधान था ही नहीं, लेकिन UPS के तहत प्रावधान किया गया। वो यह है कि आपकी जो मासिक सैलरी होगी हर छः महीने की नौकरी के आधार पर, हर छः महीने की नौकरी पर एक महीने की सैलरी का 1/10 यानी 10वां हिस्सा आपको मिलेगा, ग्रेचुटी भी मिलेगी, मिनिमम पेंशन की गारंटी भी कोई असर नहीं पड़ेगा।
ओल्ड पेंशन स्कीम के तहत क्या था कि एम्प्लॉय ने अपने नौकरी के दौरान जितना भी कंट्रीब्यूशन किया है उसका 100 परसेंट आपको मिल जाएगा। रिटायरमेंट करते ही पूरा कंट्रीब्यूशन आपको वापस कर दिया जाएगा ब्याज समेत, और ग्रेचुटी पे कोई असर नहीं पड़ेगा। आप चाहें तो 40 परसेंट तक pension ले सकते हैं, ये भी खासियत थी। तो OPS के तहत एक मुश्त रकम का प्रावधान ये था और UPS के तहत प्रावधान ये है, दोनों में अंतर है। अब आइए अगला मुद्दा देखते हैं, वह है महंगाई भत्ता। महंगाई भत्ता OPS के तहत पहले डीएलएन रिलीफ मिलता था, NPS के तहत नहीं था। अब नई स्कीम में सरकार ने इसको वापस से जोड़ दिया है। अब चलिए, अब है दूसरा मुद्दा आपको है खासतौर से वीआरएस को लेकर के। बहुत सारे लोग वीआरएस भी लेते हैं। तो वीआरएस में 60 साल की उम्र में pension मिलेगा, वीआरएस ले लीजिए, लेकिन जैसे आपकी उम्र 60 साल की होगी नई स्कीम के तहत आपको pension मिलनी शुरू हो जाएगी। OPS के तहत क्या था कि वीआरएस लेते हैं तो और 25-20 साल की नौकरी है आपकी, तो बेसिक प्लस डीए का 50 परसेंट आपको pension शुरू हो जाएगा। तो दोनों में वीआरएस लेने पे फर्क है। अब आइए कि UPS लागू किन पर होगा। बहुत सारे लोग सवाल पूछ रहे हैं कि हम क्या हम पर लागू हुआ, क्या हम पर लागू हुआ। तो बता दूं कि राज्य सरकार के जो कर्मचारी हैं उन पर लागू होगा, बशर्ते कि उनकी सरकार ये फैसला लेती है। तो सरकारी बैंक, सरकारी कंपनियों पर लागू नहीं होगा और निजी कर्मचारी, हम जैसे निजी कर्मचारी, उन पर भी ये लागू नहीं होगा। बिल्कुल साफ साफ सुन लीजिए। और एक और बात, जो नई स्कीम है उसकी कुछ खासियत है। ये 1 अप्रैल 2025 से लागू होगी। जो लोग NPS को चुन चुके हैं वो भी चाहे तो नई स्कीम में शामिल हो सकते हैं। जो लोग NPS के तहत 2004 के बाद रिटायर हो चुके हैं वो भी चाहे तो नई स्कीम को चुन सकते हैं। ऐसी सूरत में इनको सरकार ब्याज के साथ एरियर का भुगतान करेगी। तो ये पूरा है आपको pension का पेच जो आपको सुलझा दिया है मैंने। मुझे लगता है कि अब कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा।